Hello student, welcome to our channel Mohsin Explain GSEB Made Easy. Now the question is, how is the speaker the protector of the dignity of the house? या how does the speaker maintain the dignity of the Loksabha? यहाँ पे जो दोनों हाउसेस होते हैं, यहाँ पे जो क्वेश्चन है थोड़ा डिफर है। इसमें इस वीडियो में क्वेश्चन जो है लोकसभा है, ये लोकसभा और राज्यसभा में दोनों पे एप्लीकेबल होता है। और इस क्वेश्चन का मतलब है जो स्पीकर जो होते हैं, आपने अगर कभी संसद की मीटिंग देखी होगी तो सेंटर में एक आदमी बैठा होता है, लोग उससे डायरेक्ट बात करते हैं। एक्चुअली लोकसभा या राज्यसभा का एक रूल है, कोई भी पार्लियामेंट में जब मीटिंग होती है या फिर डिस्कशन होता है तो यहाँ पे कोई भी मेंबर किसी दूसरे मेंबर को डायरेक्टली नाम लेके या पॉइंट आउट होके बात नहीं कर सकता है, यह रूल है। यहाँ पे आपको डायरेक्ट स्पीकर से बात करनी होगी, स्पीकर के द्वारा वो बात उन तक पहुंचाई जाएगी। ये एक रूल बनाया गया है ताकि चीज़ें आराम से हो सकें। सो अब हम यहाँ पे समझते हैं किस तरीके से स्पीकर मेंटेन करता है। Number answer, the speaker is the presiding officer of the Loksabha. He and she conduct the business impartially according to the rule of the procedure. अब जो स्पीकर होता है वो क्या होता है, प्रेसाइडिंग ऑफिसर होता है, यानी पूरे सभा को चलाने वाला, लोकसभा और राज्यसभा दोनों में। और ये भाई साहब जो हैं ये ही और she mail भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं। ये कानून के मुताबिक सारा बिजनेस, सारा कामकाज करते हैं according to the constitution. Number second, <clears throat> he and she allocate the time to the ruling party and the opposition party for discussion. कभी भी जब किसी भी बिल के ऊपर डिस्कशन चालू होता है तो स्पीकर जो है वो बोलने वाले को टाइम अलॉट करता है कि आपके पास दो मिनट है, आपके पास पाँच मिनट है, आपके पास दस मिनट है, सभी बातों को रखने के लिए। दोनों तरफ से रूलिंग पार्टी और अपोजिशन पार्टी दोनों को मौका दिया जाता है, लेकिन स्पीकर जो होते हैं वो उनको टाइम देते हैं कि आपको इतने टाइम के अंदर आपको सारी बातें खत्म करनी है। Number third, his and her ruling regarding any point of order is final and cannot be challenged. एक बार अगर स्पीकर ने किसी भी चीज को लेके कुछ फाइनल डिसीजन दे दिया तो कोई भी सदस्य, कोई भी मेंबर इस फैसले को चैलेंज नहीं कर सकते हैं, ना बदल सकते हैं। Number fourth, when a member dispute the speaker's ruling, he and she gives warning. अब अगर किसी भी तरीके से जो कोई भी सदस्य है, रूलिंग पार्टी का हो या अपोजिशन पार्टी का, ठीक है, वो अगर स्पीकर की बात नहीं मानता है और झगड़ा पैदा करता है तो स्पीकर उन्हें वार्निंग देते हैं। However, if the member persist with unruly conduct, the speaker ask him to leave the house. अब यहां पे अगर फिर भी कहने के, वार्निंग देने के बाद भी अगर वो लोग नहीं मानते हैं तो उन्हें सीधा हाउस यानी लोकसभा या राज्यसभा छोड़ने का सीधा ऑर्डर दे दिया जाता है। Now if they do not obey, the marshal of the house is summoned to physically remove the member of the house.
<coughs> अभी उनको कहा गया है कि आप प्लीज़ लोकसभा से चले जाइए या Rajyasabha यहाँ से चले जाइए या फिर सब चले जाओ। अगर कोई बात उनको नहीं मानता है कि हम नहीं जाएंगे तो जो मार्शल होते हैं, एक तरीके से सिक्योरिटी जो होती है, वो उनको उठा के सीधा पार्लियामेंट से बाहर भेज देंगे। Now he and she can be suspended, he and she can suspend the member from the house for specific time. अब यहाँ पे speaker के पास इतनी पावर होती है कि कोई भी अगर ऐसा लगता है speaker को ये जो है संसद का काम करने नहीं दे रहा है या अड़चन पैदा कर रहा है, तो उसके पास पावर होती है कि वो पर्टिकुलर मेंबर या पर्टिकुलर लोग को कुछ समय के निर्धारित समय के लिए उन्हें हाउस से बाहर निकाल सकते हैं, यानी इतने समय के लिए वो संसद से नहीं आ सकते, उनको सस्पेंड कर दिया गया है। So in this way this question ends over here. Thank you very much.